Om shanti. BK Swapna के satwik किचन में आप सबका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ rabdi cake. तो इसके लिए हम लोग पहले केक बनाएंगे, उसके बाद राबड़ी बनाएंगे। तो चलिए देखते हैं क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए। केक के लिए मैंने यहाँ पे दो कटोरी मैदा लिया है, एक कटोरी दूध, एक कटोरी चीनी, एक कटोरी वेजिटेबल ऑयल और वैनिला एसेंस। और इतने में ही हम लोग का केक बन के रेडी हो जाएगा। और baking powder, one teaspoon baking powder, half teaspoon मीठी सोडा या खाने का सोडा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे ऑयल डाल रही हूँ। हाँ, आप लोग याद रखिए, जो कटोरी नाप के लिए लेंगे, कटोरी या कप जो भी, एक ही नाप से सारे चीज़ें लेनी है हम लोग को। तो पहले मैंने यहाँ पे मिल्क, ऑयल और चीनी देके इसको अच्छे से, इसको थोड़ा सा मिक्स करना है हम लोग को। इसमें वैनिला एसेंस वन टीस्पून डाल रही हूँ। आपके पास कोई दूसरा एसेंस हो वो भी आप डाल सकते हो। तो देखिए ये मिक्स हो जाने के बाद अभी मैं एक छन्नी के मदद से इसमें मैदा डाल रही हूँ। ये दो कटोरी मैदा है, उसमें मैं वन टीस्पून बेकिंग पाउडर और हाफ टी स्पून मीठी सोडा डाल के इसको अच्छे से छन्नी में चला के फिर उसको जो हमने मिक्सचर रेडी किया था लिक्विड वाला, उसमें इसको डाल के अच्छे से इसको मिक्स करना है। देखिए इस तरह से मैं इसको अभी मिक्स करूँगी। हम लोग को इस तरह से मिक्स करना है जैस, जैसे कि इसमें एक भी गुठली ना रहे, एकदम प्लेन और स्मूथ वाला ये बने। और आपको अगर थोड़ा सा ये ज़्यादा थिक लग रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा वन फोर्थ से थोड़ा सा कम दूध डाल सकते हो। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा दूध लिया है और देखिए मेरा जो बैटर है उसका स्ट्रक्चर एकदम स्मूथ हो गया है। अभी मैं एक बेकिंग टिन को ग्रीस करके मैदा लगा के उसको अच्छे से उसमें ये बैटर को डाल रही हूँ। और ओवन को मैंने प्री हीट करके रख दिया है 180 डिग्री में। आप इसको कढ़ाई में भी कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं 40 मिनट्स के लिए टाइमर दे दूँगी। अभी देखिए हम लोग राबड़ी का प्रोसेस कैसे करेंगे वो देखते हैं। मैंने यहाँ पे हाफ लीटर दूध ले लिया है। आप थोड़ा सा फैट मिल्क ही लीजिएगा। उसमें मैं तीन चम्मच चीनी डाल रही हूँ। आप लोग चीनी कम ज़्यादा कर सकते हो। अगर ज़्यादा मीठा पसंद है तो ज़्यादा मीठा के लिए चीनी डाल सकते हो। तो ये थोड़ा सा घुल जाएगा। तब तक हम लोग मैं यहाँ पे एक वन टेबलस्पून कॉर्न स्टार्च या कॉर्नफ्लोर दोनों में से कोई भी होगा तो चलेगा। मैं यहाँ पे कॉर्नफ्लोर ले रही हूँ। वन टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर में थोड़ा सा मैं दूध दे के उसको मिला के रख रही हूँ और यहाँ पे मैं अमूल ले रही हूँ या मिल्क पाउडर बोलिए, ये टू टेबलस्पून है। इसको वो दूध जब हम लोग का थोड़ा सा गर्म हो जाएगा उसमें मैं ये अमूल डालूँगी। तो अमूल डालने के बाद फिर हम लोग उसमें कॉर्नफ्लोर का जो स्लरी मैंने बना के रखा है लिक्विड उसको डालूँगी। देखिए दूध मेरा थोड़ा सा गर्म हो गया है तो अभी मैं इसमें उबलने को भी आ रहा है, चीनी अच्छे से घुल गया है, थोड़ा सा इलायची पाउडर मैं यहाँ पे डाल रही हूँ, फिर मैं यहाँ पे अभी अमूल डालूँगी। देखिए इस तरह से अमूल को अच्छे से मिला लेना है, एक भी गुठलियाँ ना रहे, लम्स ना रहे, उस तरह से अच्छे से हम लोग को मिला लेना है। मिला लेने के बाद हम लोग इसमें डालेंगे कॉर्नफ्लोर का जो लिक्विड स्लरी मैंने बना के रखा है उसको डालेंगे। उसको और एक बार अच्छे से मिक्स करके इसमें डाल के थोड़ा सा चला लेंगे तो हम लोग का जो rabdi है वो थोड़ा सा थिक हो जाएगा। हम लोग को ज़्यादा थिक नहीं करना है क्योंकि हम लोग rabdi cake बना रहे हैं तो वो केक के अंदर तक rabdi को जाना है, ज़्यादा मोटा हो जाने से वो अंदर तक नहीं जाएगा। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा केसर डाल के भिगो के रखा था तो वो केसर मैंने डाल दिया है जिससे कि कलर अच्छा आया है rabdi का। देखिए मेरा rabdi जो है वो बन के रेडी हो गया है। अभी हम लोग चलिए देख लेते हैं केक हम लोग का बन गया है कि नहीं। फोर्टी मिनट्स ऑलरेडी हो गया है तो केक भी हम लोग का ऑलमोस्ट बन के रेडी हो गया होगा। तो चलिए उसको देख लेते हैं। और आप लोग को अगर मेरा रेसिपी सब पसंद आ रहा है तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। देखिए केक भी रेडी हो गया है। अभी हम लोग एक कांटे के चम्मच के हेल्प से उसको अच्छे से देखिए इस तरह से मैं जिस तरह से कर रही हूँ उस तरह से कर देने से क्या होगा ना, जो rabdi हम लोग उसमें डालेंगे वो अंदर तक चले जाएगा। तो अभी मैं इसमें rabdi डाल रही हूँ, वो सोक कर लेगा जब वो केक एकदम टेस्टी, एकदम वो बहुत ही सॉफ्ट, ऐसे ही केक सॉफ्ट बना है। जब ये rabdi उसके अंदर जाएगा वो और भी सॉफ्ट हो जाएगा और खाने में बहुत टेस्टी लगेगा। इसको आप फ्रिज में रख के ठंडा करके खाइए तो और ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो देखिए मेरा, और इसके ऊपर आप ड्राई फ्रूट्स कुछ भी डाल के इसको डेकोरेट कर सकते हो। इस तरह से rabdi मैंने डाल दिया है तो मेरा ये रेडी हो गया है। Om shanti.